Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फुटप्रिंट विदाउट फीट बुक से द थीफ स्टोरी पढ़ेंगे, जो कि रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखा गया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कहानी में एक 25 साल का राइटर रहता है जिसका नाम अनिल रहता है। वो अपनी जिंदगी बहुत केयरलेसली व्यतीत करता होता है। वो स्ट्रगलिंग राइटर रहता है जो कि कुछ लिखता है और अपने लिखावट के वजह से कुछ पैसा कमाता है और उसी पैसे से वो अपनी जिंदगी चलाता है। एक दिन क्या होता है कि अनिल रेसलिंग मैच देख रहा होता है और वहां पे वो एक व्यक्ति से मिलता है जिसका नाम हरी रहता है। क्योंकि हरी इस कहानी में एक चोर है जो कि अपना नाम बदल बदल के अलग अलग आदमी के सामने आता है। पहले नाम उसका कुछ और होगा, इस समय अपना नाम वो हरी रखा रहता है। वो अपना नाम हमेशा इसलिए चेंज करता है ताकि वो अपनी आइडेंटिटी को हाइड कर सके। जैसे कहीं पे कोई चोरी किया उसने अलग नाम से अलग हुलिया बना के, फिर अगली बार जो चोरी करता था वो तो उस समय अपना हुलिया चेंज कर लेता था, नाम चेंज कर लेता था। ये सारी चीजें वो इसलिए करता था ताकि वो पुलिस के शिकंजे में ना आ सके। और उसका सबसे ओल्ड फार्मूला था कि वो जिस इंसान को टारगेट करता था उस इंसान को वो अपने शिकंजे में कर लेता था और शिकंजे में करने के लिए सबसे पहले वो उसको इम्प्रेस करता था। और यहाँ भी हरी अपना पुराना फार्मूला यूज किया अनिल को इम्प्रेस करने के लिए। अनिल इम्प्रेस हो गया, लेकिन इम्प्रेस होने से पहले ये होता है कि हरी उससे कहता है कि मैं आपके यहाँ काम करना चाहता हूँ। अनिल कहता है कि मेरे यहाँ तुम काम कैसे करोगे, दो वक्त की रोटी तक बड़ी मुश्किल से मिलती है और तुम हमारे यहाँ काम करोगे, मैं पैसा तुम्हें नहीं दे पाऊंगा। तो कहता है ठीक है, अगर पैसा नहीं देंगे तो मुझे पढ़ा लिखा दीजिएगा। तो कहता है कि ठीक है, मैं पढ़ा लिखा दूंगा, ये बताओ तुम्हें खाना बनाने आता है? हरी से अनिल पूछता है। हरी कहता है कि हाँ आता है, और उसको इस बात के लिए कि अगर तुमको खाना बनाने आता है तो मैं तुम्हें अपने घर पे आश्रय दे दूंगा, जो बनाओगे मैं भी खाऊंगा और तुम भी खाओगे और तुम्हें पढ़ाऊंगा भी। तो उससे प्रॉमिस कर लेता है कि उसे वो पढ़ाएगा कि किस तरीके से नाम लिखा जाता है, कैसे नंबरों को ऐड किया जाता है। क्या होता है कि जब हरी अनिल के घर पे पहुंचता है, जब खाना बनाने की बात आती है तो वो इतना गंदा खाना बना दिया होता है कि वो इंसान तो इंसान, वो जानवरों के खाने लायक भी नहीं होता है, क्योंकि जब वो बाहर स्ट्रीट के बगल में रखता है तो वहां पे जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं वो भी उस खाने को नहीं खाते हैं, इतना टेस्टी खाना रहता है। टेस्टी मतलब आप समझ सकते हैं, है ना। अब क्या हुआ कि उसको खाना बनाना भी अनिल सिखाना स्टार्ट कर दिया और फाइनली सिखा दिया। अब दोनों वो एक साथ खुशी खुशी रहने लगे। एक दिन क्या हुआ कि हरी सिंह कुछ नोटिस किया। क्या नोटिस करता है कि अनिल कुछ पैसा लेके आया रहता है और वो ये भी देखा रहता है हरी कि अनिल उसको अपने मैट्रेस के नीचे रख रहा है। अब ये पैसा देखने के बाद हरी सिंह के मन में वो पुराना वाला ही ख्यालात, चोर उचक्के वाला ही ख्यालात आ जाता है और वो ये सोचने लगता है कि आज रात को अनिल का जो पैसा ये है उसको वो चुरा लेगा। रात का खाना खाने के बाद अनिल आराम से सो गया। हरी धीरे धीरे अनिल के बेड के पास गया और उस मैट्रेस के नीचे हाथ लगाया और पैसा लेके डायरेक्टली रेलवे स्टेशन पे पहुंच जाता है। और रेलवे स्टेशन पे पहुंचने का उसका कारण ये होता है कि वहां से वो ट्रेन पकड़ के आसानी से लखनऊ भाग जाए। लेकिन स्टेशन पे जाते जाते उसकी ट्रेन मिस हो जाती है। अब वो वहां पे बहुत असहज महसूस करता है, असहाय महसूस करता है और वहां पे जो बाजार है उस बाजार में वो वंडरर के रूप में घूम रहा होता है।
उसके बाद क्या होता है कि बारिश स्टार्ट हो जाती है और हरि सिंह पूरी तरीके से भीग चुका होता है। हरि सिंह जब भीग जाता है तो जो उसके पास पैसा रहता है वो पैसा भी भीग जाता है और उसके बाद उसके दिमाग में एक कंफ्लिक्ट आता है। उसके मन में जो विचार आता है वो विचार ऐसा होता है कि उसे अनिल को धोखा नहीं देना चाहिए, क्योंकि अनिल उसको लिखना और नंबर ऐड करना सिखा रहा था और अगर वो चीज वो सीख लेता है तो वो अपने लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर देगा। और इसके वजह से वो क्या करता है कि रेलवे स्टेशन से वो वापस आता है और आके एक फील्ड में बेंच लगा होता है, उस बेंच पे बैठ जाता है। और उस समय की ये बात है जब बहुत जोरों की बारिश हो रही होती है और साथ ही साथ बहुत ठंडी हवा भी चल रही होती है। उसको बहुत बुरा लग रहा था कि एक मासूम इंसान को वो चीट कर रहा है। उसका जो शर्ट रहता है, पैजामा रहता है, पूरा बॉडी बारिश की वजह से भीग गया होता है। हरि सिंह का विचार बदलता है कि उसे अनिल के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए जो कि इतना काइंड हार्टेड पर्सन है। हम लोग देखेंगे कि ये जब थॉट उसके माइंड में आता है तो यहाँ से उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है। वो डिसाइड करता है कि अनिल के पास वापस जाना चाहिए और जो वो पैसा जहाँ से लिया था ले जाके उसे वहां पे ही रख देना चाहिए। वो जाता है घर वापस और रूम में एंट्री लेके उस पैसों को उसी जगह पे रख देता है जहां से वो निकाला रहता है। अगले सुबह क्या होता है कि वो अनिल से कुछ देर बाद उठा और अनिल उठ के अपना चाय पहले ही बना लिया होता है। अनिल पचास रुपया हरि सिंह को देता है और हरि सिंह उस समय पचास रुपया कमा लेता है। वो उससे कहता है तुम्हें रेगुलरली पेमेंट दिया जाएगा। हरि उस पैसे को लेके अपने हाथों में रखा रहता है और वो रियलाइज करता है कि रात में जो वो पैसा लेके भागा था वो पैसा अभी भी भीगा हुआ है। और हरि को सब बात समझ में आ गई कि जो उसने किया है वो सारा करतूत अनिल को पता चल गया कि किस तरीके का काम हरि सिंह उसके साथ किया था, किस प्रकार का धोखा हरि सिंह अनिल को देना चाहता था। ये सारी चीज जानने के बावजूद भी कि हरि सिंह अनिल का पैसा चुरा के ले गया था, बारिश में भीग गया, भीगने के बाद वापस आया तो भीगे हुए नोट को उसी जगह पे रख दिया, ये सब चीज वो जान गया था अनिल। बावजूद उसके हरि के प्रति उसका किसी प्रकार का दुख, गुस्सा और गिल्ट नहीं था। और यहाँ पे हम देखेंगे जो हरि सिंह है उसका ट्रांसफॉर्मेशन होता है, चोर से वो एक भला इंसान बन जाता है। और यहाँ पे आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.